नमस्कार दोस्तों, Get Success 247 के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आपके जो राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के फॉर्म्स है उनकी जो लास्ट डेट है वो आपके यहाँ पे निकल चुकी है। सबने यहाँ पे फॉर्म भर दिए होंगे मेरे हिसाब से। अब जिन्होंने भी नहीं भरे हैं तो उसकी जो डेट है वो एक्सटेंड नहीं हुई है। अब देखिए यहाँ पे बहुत सारे आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं और बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बतानी बाकी रह गई है, जैसे कि फॉर्म्स कितने हैं, अब आपका Competition किस लेवल का है, आपको किस हिसाब से तैयारी करनी चाहिए, और बहुत सारे सवाल है जो आपको इस वीडियो में पूरे मिल जाएंगे ना, जवाब आ, सारे मिल जाएंगे इस वीडियो के अंदर। तो आपको क्या करना है, वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं।
इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहूँगा। आपके लिए सुभाष सर लेकर आए हैं Rajasthan police Gram Sevak, PTI GK, lab assistant, first grade, second grade और राजस्थान के अन्य सभी एग्जाम्स की कंप्लीट तैयारी। इसमें आपको मिलेंगे फुल वीडियोस, टेस्ट और नोट्स, वो भी घर बैठे। और हाँ, अभी इन एग्जाम्स पर end of the year sale offer दिया जा रहा है जो 8 दिसंबर रात 12 बजे तक रहेगा। तो अभी से ज्वाइन करें और डाउनलोड करें धुरीना ऐप को, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अधिक जानकारी के लिए दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
तो सबसे पहले तो आपको फॉर्म के बारे में इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि आपकी जो फॉर्म की लास्ट डेट है वो आपकी निकल चुकी है। अब आपके जिनके भी यहाँ पे गलती हो गई है, कोई भी गलती अगर आपने कर दी है फॉर्म में, तो उसको ठीक करने के लिए यानी कि संशोधन की जो तारीख है वो यहाँ पे आ चुकी है और संशोधन की दिनांक यहाँ पे दे दी गई है। 18 दिसंबर तक आप यहाँ पे इसमें फॉर्म में Editing कर सकते हो, यानी कि संशोधन कर सकते हो अगर आपने फॉर्म में गलती कर दी है तो। अच्छा, दो तीन चीज़ें हैं वो आपकी चेंज नहीं होगी, उनके अलावा अगर आप कोई भी चेंजेस करना चाहते हो तो वो आपके हो जाएंगे। थोड़ी सी उसकी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, उसके बाद Total Forms वगैरह तैयारी कैसे करनी है सभी चीज़ें डिटेल में यहाँ पे देख लेंगे। अच्छा, चार तारीख से लेकर चार दिसंबर से लेकर 18 दिसंबर तक आपके फॉर्म Editing की सुविधा दी गई है, यानी कि संशोधन की सुविधा दी गई है। लगभग 15 दिनों का आपको यहाँ पे समय दिया गया है और इसकी जो संशोधन का शुल्क है यानी कि फीस जो लगेगी वो तीन सौ रुपये लगने वाली है आपके। अगर आप फॉर्म में कोई भी चेंजेस करना चाहते हो, संशोधन करना चाहते हो, कोई भी आपकी गलती हो गई उसे ठीक करना चाहते हो तो तीन सौ रुपये आपको फीस देनी होगी और आप उसमें चेंजेस कर सकते हो। अच्छा, दो तीन चीज़ें हैं वो आपकी चेंज नहीं होगी। क्या है वो? आ, खुद का नाम, पिता का नाम एवं आवेदन पत्र की संख्या यानी कि एप्लीकेशन आईडी, ये दो तीन चीज़ें ऐसी है जो आपकी चेंज नहीं होगी। यानी कि अगर आपके खुद के नाम में गलती हो गई है, पिता के नाम में गलती हो गई है और एप्लीकेशन नंबर, ये तीन चीज़ आपके यहाँ पे चेंज नहीं होने वाली है। बाकी इसके अलावा आप चेंजेस कर सकते हो, ठीक है। अगर आपने कोई मार्कशीट में जो आपके मार्क्स है वगैरह कम ज़्यादा कर दिए है या कुछ और आपके चेंजेस करने हैं वो आप कर सकते हो, लेकिन ये जो चीज़ें हैं वो आपकी चेंज नहीं होगी। इन्होंने साफ साफ पहले ही इस नोटिस में बता दिया है। इसके अलावा कोई भी आप संशोधन कर सकते हो। अच्छा, अब यहाँ पे बात करते हैं टोटल नंबर ऑफ फॉर्म की। देखिए, इसको लेकर बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में डाउट है कि सर कितने फॉर्म आए। देखिए, फॉर्म बेसिकली ज़्यादा डिपेंड नहीं करता है, क्योंकि इस बार इस बार क्राइटेरिया क्या हुआ है कि एक स्टूडेंट ने, आपको खुद को पता है, जो भी ये मेरा वीडियो देख रहा होगा वो खुद को पता है उन्होंने कितने फॉर्म भरे हैं। किसी के स्टूडेंट ने पाँच पाँच दस दस फॉर्म तक यहाँ पे फिलअप किए हैं, तो फॉर्म की संख्या ऑब्वियस है बहुत ज़्यादा जानी ही थी और वही हुआ है। लगभग बीस लाख के आसपास यहाँ पे फॉर्म जा चुके हैं। तो वो घबराने वाली बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पे फॉर्म की जो संख्या है वो मल्टीपल फॉर्म्स लगाए गए। एक स्टूडेंट के एक स्टूडेंट ने चार चार पाँच पाँच यहाँ के दस दस फॉर्म भी लगा दिए हैं। तो कुल मिला के यहाँ पे आपका आठ से दस लाख का Competition ही रहने वाला है फाइनली अगर बात करें। लेकिन कुल मिला के फॉर्म्स की बात कर लेते हैं तो बीस लाख लगभग फॉर्म आपके यहाँ पे भरे जा चुके हैं। घबराना नहीं है उस चीज़ से, सबसे पहली चीज़ है।
अगर उसके हिसाब से देखें तो देखिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज आपकी है चार हज़ार पाँच सौ अट्ठासी, four thousand five hundred eighty eight number of vacancies है। पांच गुना इसमें पास किए जाएंगे फिजिकल के लिए, यानी कि सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद इसमें पांच गुना अभ्यर्थी पास किए जाएंगे। यानी कि पांच गुना की अगर मैं बात करूं तो बाईस हज़ार नौ सौ चालीस लिख लेना, अगर आपको नहीं भी पता है तो बता देता हूं, बाईस हज़ार नौ सौ चालीस स्टूडेंट यहाँ पे पास किए जाएंगे। तो अगर मैं बात करूं कि फिजिकल के लिए आपका Competition कितना है और फाइनल Competition दोनों बता दूंगा। फिजिकल के लिए Competition अगर मैं बात करूं तो बीस लाख से आप डिवाइड कर दो बाईस हज़ार नौ सौ चालीस, तो लगभग अट्ठासी यानी कि अट्ठासी स्टूडेंट्स में आपका Competition, यानी कि एक एक सीट के लिए अट्ठासी अट्ठासी स्टूडेंट के बीच में यहाँ पे फाइट हो रही है, Competition चल रहा है। ये तो बात हो गई सिर्फ फिजिकल के लिए। अगर फाइनल सिलेक्शन लेना चाहते हो तो फाइनल सिलेक्शन के लिए पोस्ट कितनी है, चार हज़ार पाँच सौ अट्ठासी, चार हज़ार पाँच सौ अट्ठासी, बीस लाख डिवाइडेड बाई चार हज़ार पाँच सौ अट्ठासी करते हो तो आपका नंबर ऑफ Competition आ जाता है चार सौ पैंतीस पॉइंट इक्यानवे, यानी कि four thirty five point nine one, approximately four thirty six, यानी कि चार सौ छत्तीस स्टूडेंट में से एक स्टूडेंट यहाँ पे पास होगा। ये फाइनल Competition है, ठीक है। फिजिकल का अलग बता दिया और फाइनल का अलग बता दिया। अब घबराने की बात नहीं है, ये तो देखिए एक फैक्ट बात थी, वो चीज़ बतानी पड़ती है कि इतने फॉर्म है, इतना Competition है, घबराने की बात नहीं है। मल्टीपल नंबर ऑफ फॉर्म्स आए हैं, कई स्टूडेंट तो ऐसे हैं जो एग्जाम ही नहीं देंगे। आप देख लेना जब फाइनल जिसके एग्जाम हो जाते हैं रिटर्न एग्जाम, ये भी बता दूंगा एग्जाम डेट कब तक है, सब चीज़ें यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। जब फाइनल आप देख लेना एग्जाम देने जाते हैं, चौदह पंद्रह लाख से ज़्यादा स्टूडेंट यहाँ पे एग्जाम नहीं देने वाले, ये भी मैंने बहुत ज़्यादा बताए होंगे। और इनमें से भी मल्टीपल जो स्टूडेंट है, जैसे एक जगह से एक स्टूडेंट तीन तीन दो दो तीन तीन जगह से एग्जाम देगा, वो सब इसमें काउंट होंगे। और काफ़ी स्टूडेंट ऐसे होंगे जो सिर्फ ट्राई करने के लिए एग्जाम देते हैं, जिनकी तैयारी नहीं होती है। वास्तव में अगर आप बात करते हैं कि इनमें से कितने स्टूडेंट Competition वाले हैं जो आपको कड़ी टक्कर दे सकते हैं, छः से सात छः से सात लाख स्टूडेंट के बीच में यहाँ पे Competition रहता है। फाइनली मैं अगर आपको यहाँ पे बात बताऊँ तो ये एक फैक्ट बात है, क्योंकि चाहे कोई भी वैकेंसी हो ऐसा ही चलता है, हर एक वैकेंसी में ऐसा होता है। काफ़ी स्टूडेंट ट्राई करने के लिए देते हैं, काफ़ी स्टूडेंट एग्जाम ही नहीं दे पाते, और काफ़ी जो मल्टीपल नंबर ऑफ फॉर्म्स भरे हैं वहाँ तक पहुँच नहीं पाते। किसी किसी का तो एक ही दिन में दो तीन दिन दो तीन जगह एग्जाम होता है तो वो एक ही जगह एग्जाम दे पाता है, तो उसके भी वो वो खैर स्टूडेंट तो वो तीन काउंट हो जाते हैं ना, तीन फॉर्म भरते हो तो तीन स्टूडेंट काउंट हो जाता है, तो उसी हिसाब से वो एक ही जगह से एग्जाम दे पाता है, बाकी जगह से नहीं दे पाता, ऐसा भी हो जाता है। तो फाइनल अगर मैं बात करूं छः से सात लाख स्टूडेंट के बीच में आपका फाइनल जो Competition होगा, जो पढ़ने वाले स्टूडेंट होंगे वो आपका Competition रहता है। तो बेसिकली इसकी आपको रिटर्न की एग्जाम की तैयारी जो है वो बहुत अच्छी कर लेनी है। इसके एक स्ट्रेटेजी का वीडियो अलग से बनाया जाएगा। दो तीन चीज़ें पहले बता देता हूँ, फिक्स टाइम टेबल से बना के ही पढ़ना, चाहे किसी भी चीज़ की तैयारी करो। ये तो सिर्फ अगर मैं बात करूँ राजस्थान पुलिस कांस्टेबल है, अगर कोई भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, अगर आपके पास एक परफेक्ट टाइम टेबल नहीं है कि आज के दिन में आपको कितना एक एक टारगेट लेके चलना पड़ता है कि इस सब्जेक्ट के मैं इतना टॉपिक करूंगा या करूंगी, और कितने सब्जेक्ट्स आज के दिन में मुझे कवर अप करने हैं। ये एक टारगेट अगर आप लेके चलते हो तो ही आप किसी एग्जाम में सक्सेस पाते हो। तो ये वाला एक डेली का आपको रूटीन बनाना है कि डेली के नेक्स्ट डे का रात को सोने से पहले एक करना कि कल के दिन में मुझे इतने टॉपिक्स इसी सब्जेक्ट के पढ़ने हैं, ये मुझे कल के दिन में पूरा कंप्लीट करना है। तो इस तरीके से तैयारी करोगे, एक फिक्स टाइम टेबल बनाओगे तो बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी आपकी। उसके अलावा बेस्ट बुक्स वगैरह अगर कोचिंग भी करते हो, ऑनलाइन ऑफलाइन जो भी आप करते हो, तो बेस्ट जगह से आप नोट्स इकट्ठा करो, टाइम मैनेजमेंट करो और सबसे इंपॉर्टेंट रिवीजन और सेल्फ स्टडी, ये कभी मत छोड़ना। सिर्फ कोचिंग के भरोसे किसी का सिलेक्शन नहीं होता है, जब तक आप उसकी सेल्फ स्टडी या उसका रिवीजन नहीं करते हो तो आपकी तैयारी पूरी नहीं मानी जाती है। तो ये बेसिक सी चीज़ें हैं। तो और बात करूं एग्जाम डेट की, कुल Competition मैंने आपको बता दिया कितना Competition आपका चल रहा है, कुल फॉर्म्स मैंने आपको बता दिए, फॉर्म Editing के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दे दी है। इसके अलावा टोटल अच्छा हो गया एग्जाम डेट की यहाँ पे बात करते हैं। काफ़ी स्टूडेंट का डाउट है कि सर एग्जाम डेट देखिए 18 तक लगभग इसके संशोधन चल रहा है, 15 दिन का टाइम आपको दे दिया गया है। दिसंबर यहाँ पे काउंट नहीं करते हैं। बात आ जाती है जनवरी की, क्योंकि लगभग होता है कि 40-45 दिन आपको मिल जाते हैं फॉर्म Editing वेडिटिंग करने के बाद। तो बात करूं जनवरी मिड के बाद आपका कभी भी एग्जाम हो सकता है, मतलब फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी नहीं होगा, आधा जनवरी निकल जाएगा, उसके बाद लास्ट वीक में कहीं ना कहीं जनवरी में या फिर फरवरी स्टार्टिंग में कहीं ना कहीं इसके एग्जाम के अच्छे खासे चांसेस बन रहे हैं। ये सिर्फ चांसेस बन रहे हैं, इससे पहले तो नहीं होंगे, इससे बाद में ही आपके एग्जाम होते हैं। तो कम से कम आ, आज से भी अगर मानो तो लगभग 1 से 1.5 महीना आपके पास आराम से पड़ा है और इतने दिन आपके फॉर्म चले हैं, वो टाइम आपके पास पहले से था। देखिए तैयारी वो नहीं होती कि फॉर्म टोटल कंप्लीट हो गए उसके बाद आप तैयारी स्टार्ट करो, तैयारी वो होती है कि फॉर्म आने से पहले ही तैयारी स्टार्ट हो जानी चाहिए, या फॉर्म आ गए उस दिन तो कम से कम आपको करनी चाहिए, लगभग इतनी तैयारी आपको पहले से कर लेनी चाहिए। अभी भी अगर आपने नहीं किया तो आज से ही लेके बैठ जाना तैयारी को, ठीक है ना। तो इसके अलावा कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, कोई भी पर्सनल डाउट पूछना हो तो इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम यहाँ पे पूछ सकते हो। सभी के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। ये वाला वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं नई वीडियो में।